स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? सो, हमने दो पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। आप लोग बहुत कह रहे थे कि ये कंप्लीट करा दीजिए मैम, एग्ज़ाम आ रहे हैं। यस आई नो एग्ज़ाम आ रहे हैं। सो, वो क्वेरी सॉल्व करने के लिए अपने पार्ट दो पार्ट कंप्लीट हो गए, part one and part two. This is part three. इसमें हम देखेंगे very important topics, most and the most important topics. अगर अभी तक आपने अकबर का कुछ भी नहीं पढ़ा है ना, तो ठीक है, थोड़ा सा आप मतलब रिलैक्सेशन रहता है, ठीक है हम पढ़ लेंगे, मतलब क्योंकि fifty percent of the parts are important, sixty percent मान लीजिए। लेकिन अभी से क्या है, एक एक लाइन, एक एक वर्ड, एक एक टर्म, एक एक concept, everything is most and the most important. Okay, क्योंकि इसमें हम पढ़ेंगे अकबर का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, ओके, फिर हम पढ़ेंगे mansabdari system कैसा था, फिर हम पढ़ेंगे उसका रेवेन्यू एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, और फिर पढ़ेंगे उसका मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, फिर पढ़ेंगे आर्ट एंड कल्चर कैसा था। इसका मतलब अब हम पढ़ने वाले हैं बिल्कुल डिटेल में बहुत अच्छे से अकबर की सारे एस्पेक्ट्स, सारी themes, politically, socially, economically, everything. Okay, तो हम देखेंगे। और सबसे पहले आपको क्या करना है, एक ही काम करना है आपको, और कुछ करना नहीं है। आराम से बैठना है और एक लाइक का बटन दबाना है, एक सब्सक्राइब बटन दबाना है और एक आज शेयर भी कर देना है, ठीक है। उससे ज़्यादा तो कुछ आपसे एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे हैं, ठीक है। और हाँ, कुछ डाउट हो तो कमेंट जरूर करना है, ठीक है। ओके, ठीक है। तो क्या स्टार्ट करना है हम लोग को आज? एडमिनिस्ट्रेशन स्टार्ट करना है। एडमिनिस्ट्रेशन के बेसिक्स देखने हैं और हम देखेंगे किस तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन था, अकबर ने कैसे क्या किया, ठीक है। Are you ready? चलिए हम स्टार्ट करेंगे अब अकबर का administration in detail in simple way, ठीक है। चलिए, सो अकबर का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, है ना। देखिए, हमने पढ़ा था अभी, कब कब पढ़ा था हम लोगों ने एडमिनिस्ट्रेशन, याद करो। हम लोगों ने पढ़ा था एडमिनिस्ट्रेशन जब हम लोग पढ़ रहे थे दिल्ली सल्तनत, ठीक है। वहां पर हमने पढ़ा था कि कौन सा एडमिनिस्ट्रेशन था, खिलजी का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। हमने पढ़ा था शेरशाह सूरी का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था। अब हम पढ़ेंगे अकबर का एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था, ठीक है। देखो, अकबर ना तो एक बहुत अच्छा जनरल था, मैंने बताया था आपको पार्ट टू में उसने किस तरीके से अपने जो जनरल्स वगैरह थे ना उनको अपने साथ रखा, उनको बिलीव दिलाया कि ये सिर्फ उसका किंगडम नहीं है, उन सभी का किंगडम है। जिस तरीके से एक बहुत अच्छा एफिशिएंट एबल जनरल था, उसी तरीके से एक एफिशिएंट रूलर भी था। इसका मतलब ओवरऑल जो कह सकते हैं ना कि ऑलराउंडर वाला सुल्तान, वो आप कह सकते हो, क्योंकि उसके पास ना तो सिर्फ जनरल जो जो जनरल्स होते हैं उनको हैंडल करने की कैपेबिलिटी थी, इसके साथ साथ रूल जो अपना पूरा किंगडम है उसको कैसे रूल किया जाए उसको भी हैंडल करने की एकदम बढ़िया वाली कैपेसिटी थी, ठीक है। अब उसने कैसे किया वो सब, वो हम लोग देखेंगे एडमिनिस्ट्रेशन में, ठीक है। तो जो अकबर का एडमिनिस्ट्रेशन था ना, उसको टू पार्ट्स में डिवाइड किया जा सकता है मेनली। पहला था उसका सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन। कौन सा एडमिनिस्ट्रेशन? Central administration.
Okay, and the second one is provincial administration. कौन सा था? प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन। तो पहले हम डिटेल में डिस्कस करेंगे that what is central administration of Akbar's administration. ठीक है, उसने कौन-कौन सी पॉलिसीज अपनाई थी, किस तरीके से कौन-कौन से ऑफिसर्स थे, किस किस को अपॉइंट किया गया था, अकबर का क्या काम था, कौन टॉप मोस्ट पोजीशन पर था और किस तरीके से वो रेगुलेट करता था। ओके, इसके बाद हम बढ़ेंगे प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन पर। फिर हम देखेंगे इससे छोटा भी कुछ था क्या, तो वो भी हम लोग देख लेंगे। ठीक है, तो पहले हम बात करेंगे किसकी, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन आप लोग नाम से ही समझ रहे हो, सेंट्रल मतलब एकदम मेन पावर पॉइंट। जैसे कि आपका जो घर होता है ना, वहां पर एक पावर पॉइंट मतलब एक स्विच होता है, प्लग। अगर वहां से आप लाइट को बंद कर दो तो सारा घर में अंधेरा हो जाता है, भले लाइट हो। ऐसे ही सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन का जो मेन हेड होता है ना, उसका भी यही काम होता है, है ना। इसी तरीके से तो मतलब जो अकबर का जो एडमिनिस्ट्रेशन था ना, उसमें जो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन था, उसमें जो सेंटर में था वो कौन था? एम्परर। तो जो मुगल एम्परर था ना, वो कौन था? सेंटर पर था। कोई भी मुगल एम्परर हो वो सेंटर पर होगा, चाहे लैंड के रिकॉर्ड की बात हो, कोई सा भी लैंड बनना हो, उसकी की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी होगी? मेनली कौन डिसीजन लेगा, डिसीजन मेकर कौन होगा? एम्परर। ठीक है, चाहे कोई भी आर्मी कहीं भी जो भी कोई लड़ाई लड़नी हो, कोई भी रिवॉल्ट के लिए जाना हो, कोई भी युद्ध हो रहा हो, तो लास्ट डिसीजन कौन लेगा? एम्परर। एंड लास्टली कोई भी केस आया हो, किसी के साथ कुछ भी अनजस्टिस हुआ हो, किसी को भी लॉ के अगेंस्ट जाके कोई परेशान कर रहा हो, किसी को भी जस्टिस प्रोवाइड करना हो, तो लास्ट डिसीजन किसका होगा? एम्परर। अब आप समझ सकते हैं कि सब कुछ तो एम्परर कर रहा है, इसीलिए जो सेंट्रल पावर होगी वो किसके पास होगी? एम्परर। इसका मतलब अकबर। ओके, ये बात समझ में आ गई। इसके बाद और उसने जितने भी अपॉइंटमेंट्स होने हैं किसी भी डिपार्टमेंट में, चाहे वो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हो, चाहे वो फाइनेंशियल डिपार्टमेंट हो, चाहे वो मिलिट्री डिपार्टमेंट हो, चाहे वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट हो, सभी कौन करेगा अपॉइंट? एम्परर। जैसे कि प्रेजेंट में prime minister is the head, ठीक है, वो क्या है, वो डिसाइड करता है, भले राष्ट्रपति करते हैं अपॉइंट, प्राइम मिनिस्टर लेकिन सजेशन देता है उनको, और जिसको वो सजेस्ट करता है उसी को वो बनाते हैं मिनिस्टर। जैसे कि उन्होंने सजेस्ट किया कि a person A will be the agricultural head of the agriculture department, तो वो ए पर्सन को बनाएंगे एग्रीकल्चर मिनिस्टर। कौन बनाएंगे? राष्ट्रपति। लेकिन किसकी सजेशंस पर, किसके एडवाइस पर? प्राइम मिनिस्टर की सर वो एडवाइस पर। तो ऐसे ही यहाँ पर एम्परर ही डिसाइड कर रहा था, लेकिन यहाँ पर क्या चल रहा है? राजतंत्र। ओके, We are living in democratic country, इसीलिए अपने पास कुछ राइट्स होते हैं पीपल्स के पास। लेकिन जब राजतंत्र होता है वेयर द जो रूरल होते हैं वो मेन जो पावर होती है वो राजा के पास होती है, किंग के पास होती है, तो वहाँ इतने राइट्स क्या है किसी भी जनता या सिटीजन्स के पास नहीं होते हैं। तो इनका डिसीजन क्या होता है, लास्ट होता है। और मेडाइवल हिस्ट्री में हर जगह क्या है, किंग जो थे ना वही एज अ एम्परर, वही एज अ पावर में थे, ठीक है। तो यहाँ पर जो फाइनल डिसीजन किसका होता था, एम्परर का ही होता था, ठीक है, विदाउट एनी नेगोशिएशन। तो जो भी अपॉइंटमेंट्स होने हो, जो भी ट्रांसफर होना हो, कोई भी प्रमोशन होना हो, किसी को निकालना भी हो, तो वो कौन डिसाइड करेगा, एम्परर। ओके, अब इतना सारा बड़ा एम्परर खड़ा कर लिया इसने, नॉर्थ से लेके नॉर्थ वेस्ट, फिर ईस्ट से लेके साउथ में भी आने वाला था। इतने बड़े एम्परर को भाई एम्परर अकेला कैसे कर लेगा, है ना। इसके लिए मतलब उसे कुछ कुछ ऑफिसर्स तो चाहिए होंगे ना, जो जो कई पर्टिकुलर एरिया को क्या है एलोकेट कर देगा और वहाँ पे क्या वो रूल कर लेंगे। तो उसके लिए क्या किया इन्होंने, थोड़े थोड़े डिपार्टमेंट्स में अलग अलग क्या है ऑफिसर्स को अपॉइंट किया। जैसे कि रेवेन्यू डिपार्टमेंट के लिए इन्होंने हेड बनाया किसको, वजीर या फिर दीवान। इसका मतलब जो वजीर या दीवान थे वो किसके हेड थे, head of the revenue department. Okay, ऐसे ही मिलिट्री डिपार्टमेंट के लिए इनने हेड बनाया मीर बख्शी को। किसको हेड बनाया, मीर बख्शी को। मीर बख्शी देखते थे कि वहाँ का मिलिट्री डिपार्टमेंट कैसा होगा। ऐसे ही अनदर ऑफिसर थे किसके, मीर समान। एंड जुडिशियल जो हेड थे ना, जुडिशियल डिपार्टमेंट था, उसका हेड बनाया था किसको, ख्वाजी को। किसको, क्वाजी को। जैसे अभी अपने चीफ जस्टिस होते हैं ना, chief justice of India, chief justice of high courts, जितने भी जजेस हैं, ऐसे ही उस समय जो हेड थे किसके, चीफ जो हेड थे जुडिशियरी के, वो कौन थे, क्वाजी। लेकिन वहां भी अगर डिस्प्यूट होता है तो लास्ट डिसीजन कौन लेगा, एम्परर। चाहे कोई से डिपार्टमेंट में डिस्प्यूट हो, अगर डिसीजन किसी भी एम्परर ने बोल दिया this will be final, तो कोई भी मैं ऑफिसर बना रहा है वो डिसीजन एम्परर का ही माना जाएगा। ओके, इसके साथ साथ एक और दो इंपॉर्टेंट बात थी। एक था क्या, दीवाने आम एंड दीवाने खास। अब क्या है ना, पब्लिक मीटिंग होती थी। ये क्या है, टाइम टाइम टू टाइम क्या है, लोगों से मिलते थे, सिटीजन्स से पूछते थे कि क्या प्रॉब्लम है, कौन आपको परेशान कर रहा है। सिटीजन्स भी बात करना चाहते थे अपने शासक से, एम्परर से। तो सभी की जो पब्लिक गैदरिंग होती थी उसके लिए एक बड़ा सा हॉल टाइप मान लो आप बना था, उसे हम लोग बोलते हैं दीवाने आम। आम मीन्स नॉर्मल पीपल।
ठीक है। लेकिन एक दीवाने खास भी था भाई। अब मिनिस्टर मिनिस्टर बैठ रहे हैं तो वो थोड़ा ना आम वाले हॉल में बैठेंगे, वो तो वही शाही हॉल में बैठेंगे बढ़िया सूट बूट पहन के, है ना। तो उसके लिए एक बढ़िया सा दूसरा हॉल था, उसे हम लोग बोलते थे दीवाने खास। तो ये दो व्यवस्था भी और की गई थी, ठीक है। इस तरीके से हमने देखा कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ Akbar. ओके, अब हम देखेंगे इनका प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है। सो सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेशन पर तो एम्परर हो गए ना, और कुछ इंपॉर्टेंट ऑफिसर्स भी हो गए जो उसकी हेल्प कर रहे थे। लेकिन भाई इतना बड़ा एम्पायर है, ठीक है। अब वो तो मान लो आप दिल्ली में बैठे हुए हो, ठीक है, अपने देश से ही देख लो आप, इंडिया इतना बड़ा है प्रेजेंट में, अभी दिल्ली में अपनी सेंट्रल गवर्नमेंट बैठी हुई होती है, क्या वो इंडिया का हर पार्ट पर नज़र रख सकती है? क्या नहीं रख सकती, not possible, क्योंकि एक इंसान एक ही जगह प्रेजेंट हो सकता है ना। ऐसे ही उस समय भी था। अब उसने इतना बड़ा एम्पायर तो क्रिएट कर लिया था ना, इतना बड़ा एम्पायर इस्टेब्लिश कर लिया था, लेकिन अब उसको वो कैसे मैनेज करेगा? तो क्या किया था ना, उसने अपने पूरे एम्पायर को डिवाइड कर दिया था 15 पार्ट्स में। कितने पार्ट में? 15 पार्ट्स में, जिसे हम लोगों ने क्या बोला, प्रोविंसेस या फिर सूबास। उस टाइम क्या बोला गया, सूबास या फिर प्रोविंसेस, ठीक है। और प्र-, जो पर सूबा था ना, मतलब हर सूबे का एक ऑफिसर था, जो मेन हेड था, उसे हम लोगों ने बोला सूबेदार। क्या बोला? सूबेदार, ठीक है। जैसे कि अभी अपना बड़ा सा इंडिया है, इसको डिवाइड किया गया है कई सारे स्टेट्स में, है ना। तो आप स्टेट्स मान सकते हो उस टाइम के सूबास, ठीक। अब स्टेट भी तो इतनी बड़ी है, जैसे कि यूपी को देख लो, अपने एमपी को देख लो, राजस्थान को देख लो, ये बड़ी बड़ी स्टेट्स के रूप में आती है इंडिया की। कुछ स्टेट्स तो इतनी बड़ी है इंडिया की कि पूरी मतलब वर्ल्ड के अकॉर्डिंग बहुत सारी कंट्री है जो अपने यहाँ एक स्टेट है। तो इतनी बड़ी स्टेट को भी रेगुलेट करना या फिर गवर्न करना पॉसिबल नहीं था। तो क्या किया गया कि जो प्रोविंसेस थे या सूबेस थे, इनको डिवाइड किया गया सरकार्स में। किसमें डिवाइड कर दिया गया? सरकार्स में। जैसे कि प्रेजेंट स्टेट्स में कई सारे क्या है, डिस्ट्रिक्ट्स, है ना। अब डिस्ट्रिक्ट्स भी काफ़ी बड़े होते हैं भैया, एक घर का डिस्ट्रिक्ट थोड़ी ना होता है। अब जो सरकार्स को यहाँ काम क्या मान रहे हैं हम लोग, डिस्ट्रिक्ट्स, तो सरकार्स को भी डिवाइड करना पड़ेगा, है ना। तो सरकार्स को मतलब डिस्ट्रिक्ट मान लो आप प्रेजेंट में, उनको डिवाइड कर दिया परगनाज में। Okay, just a minute, sorry, as you know मैंने बताया था आपको I am not feeling well. So जो सरकार थे ना उसको डिवाइड किया गया क्या, कई सारे परगनाज में। परगनाज आप ले सकते हो प्रेजेंट का विलेज, जहाँ पे क्या है जो डिस्ट्रिक्ट से भी छोटा होता है और जो जिसको क्या है रेगुलेट करना पॉसिबल है। जैसे कि प्रेजेंट में भी बहुत सारे विलेजेस है, इनको रेगुलेट करती है पंचायत्स, है ना, एंड म्यूनसिपैलिटी उससे अपर लेवल को।
तो इस तरीके से क्या है, बढ़िया सा एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप बनाया गया। किसके वजह, किसके द्वारा? अकबर के द्वारा एक एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेशन बनाया और उसने अपने एम्पायर को क्या रेगुलेट किया और बढ़िया से मैनेज किया। I hope आपको समझ में आ गया होगा बढ़िया से। अब देखो समझ में आ गया थम्स अप तो बनता है ना, सो लाइक सब्सक्राइब तो बिल्कुल करते ही रहो, दिल खोल के, बिल्कुल जी जान के, है ना, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं इसका most important system and that is mansabdari system. Very important, ध्यान से सुनना, कानों को खुले रखना ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, सो इस तरीके से अकबर ने एक एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप बनाया बढ़िया सा, जिसमें सेंट्रल प्रोविंसेस, फिर प्रोविंसेस को डिवाइड किया सरकार्स में, परगनाज में, और यहाँ से उसने बढ़िया सा एक सिस्टम बनाया। ये था अपना पार्ट थ्री। आगे काम कंटिन्यू करेंगे पार्ट फोर में, उसमें देखेंगे मिलिट्री एडमिनिस्ट्रेशन और mansabdari system एंड जो आपके टॉपिक्स रह गए हैं ना, art and culture another topic. So wait for part four. Okay, thank you for watching this video.